हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे क्लास टेंथ की trigonometry. इससे पहले हमने trigonometry की कुछ क्लासेस पढ़ी भी थी, जिसमें हमने आपको ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज़, ट्रिग्नोमेट्रिक के फार्मूले, कुछ आइडेंटिटीज़, क्वोशेंट फार्मूला, रिवर्स फार्मूला, ये सारी चीज़ें हमने आपको बताई थी अच्छे से। ठीक है बच्चों, और कुछ हमने एक्सरसाइज के क्वेश्चंस भी देखे थे, वो आप अगर स्टार्टिंग से आप कर रहे हैं तो आप मेरे लास्ट वीडियो में जाके देख लीजिएगा। बच्चों, आज हम स्टार्ट करेंगे trigonometry के आगे का पोर्शन, जिसमें हम पर, सबसे पहले पढ़ेंगे trigonometric table. लेकिन बच्चों, ये स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। आइए आज स्टार्ट करते हैं trigonometric table. तो trigonometric table को हम बहुत आसान तरीके से आपको बताने वाले हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा। एक बार अगर आप इस trigonometric table को ध्यान से देख लेंगे तो फिर फ्यूचर में कभी भी आपको trigonometric table बनाने में प्रॉब्लम नहीं आएगी, बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। आइए देखते हैं। तो सबसे पहले इस तरीके से हमने एक टेबल फॉर्म करी हुई है। अब हम देखते हैं कैसे करेंगे हम। सबसे पहले यहाँ पर हमने क्या कर लिया, एंगल, यहाँ पे हमने लिखा एंगल ए, ठीक है, ये तो लिखना ही रहेगा। ये साइन हो गया value, sine A, cos A, tan A, cosec A, sec A, cot A. और इसको इस तरीके से लिखिएगा जिससे हमें थोड़ा आसानी रहती है। जैसे साइन का रिवर्स फार्मूला हमने आपको बताया था, साइन का क्या होता है, कॉसेक होता है। तो साइन कॉस टेन पहले हमने सीक्वेंशियल लिख लिया, उसके बाद देखिए हमने साइन के बाद में साइन का ही रिवर्स फार्मूला पहले लिखा, साइन का फिर कॉसेक लिख दिया, फिर कॉस का सेक लिख दिया, टेन का कॉट लिख दिया। इधर हम एंगल्स की वैल्यू लिख लेते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे जीरो डिग्री की वैल्यू, फिर थर्टी डिग्री की, फोर्टी फाइव डिग्री के लिए, सिक्सटी डिग्री, नाइन्टी डिग्री के लिए। ठीक है, तो आइए अब स्टार्ट करते हैं। हमें करना क्या होता है, सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले हम साइन की वैल्यूज़ लिखेंगे। ठीक है, तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हमने लिखा है यहाँ पर zero zero one two three four. देखिए कितने आसानी से हमने सारी वैल्यूज़ को लिख लिया, zero one two three four. ठीक है, ये थोड़ा इधर बढ़ा के लिख लेते हैं ताकि हमें अच्छे से समझ में आए। यहाँ पे लिखा हमने zero one two three four हो गया। ठीक, अब क्या करेंगे, जो वैल्यूज़ हमने लिखी हैं सभी को हम क्या करेंगे, फोर से डिवाइड कर देंगे। तो हमने इन सभी वैल्यूज़ को क्या किया, फोर से डिवाइड कर दिया। One by four, Two by four, three by four, four by four. उसके बाद हमें थर्ड स्टेप क्या करना होता है, सभी वैल्यूज़ पर हमें अंडर रूट लगा देना है, ठीक है। तो आइए लगा देते हैं अंडर रूट। ये हमने अंडर रूट लगा दिया, इस पर भी अंडर रूट लगा दिया, ये अंडर रूट लग गया, ये अंडर रूट हो गया, ये अंडर रूट हो गया। अब सबकी वैल्यूज़ को हम निकाल लेते हैं। ज़ीरो अपॉन फोर मीन्स क्या वैल्यू आएगी, ज़ीरो, ठीक है। One upon four means one की वैल्यू तो वन ही आ जाएगी और रूट फोर की वैल्यू क्या निकल के आएगी, टू आएगी। तो यहाँ से वैल्यू क्या आ जाएगी, वन बाई टू, ये वन बाई टू हो गया। फिर रूट टू बाई फोर है, यहाँ से वैल्यू क्या आएगी, इसको हम अगर काट देंगे टू वन जा टू, टू टू जा फोर, यानी वन अपॉन रूट टू, इसकी वैल्यू निकल के आ जाएगी वन अपॉन रूट टू, ये value one upon root two हो गई। Then हम देख रहे हैं साइन सिक्सटी की वैल्यू, ये ऊपर की तो रूट थ्री हो जाएगी और नीचे क्या हो जाएगी, रूट फोर की वैल्यू टू हो जाएगी। Then root four by four means one. अब देखिए साइन की एक वैल्यू आ जाने से आपको पूरी टेबल की वैल्यू कुछ भी याद नहीं करना है, बस सारी को एक सिस्टम से रखते जाना है, हमें पूरी टेबल अभी तुरंत फॉर्म हो जाएगी। साइन की जो वैल्यूज़ आई हैं, इधर से आप ये वैल्यू जो है सबसे लास्ट वाली वैल्यू, इसको कॉस में स्टार्टिंग से स्टार्ट कर दीजिए, बस कुछ नहीं करना। वन वाली वैल्यू तो इसको यहाँ पे रख दिया, means cos zero value one हो गई। कॉस सिक्सटी जो है, जो साइन सिक्सटी की वैल्यू है वही कॉस थर्टी की वैल्यू हो जाएगी, मीन्स क्या हो जाएगी, रूट थ्री बाई टू, ये हो गई जाके root three by two. Then देखिए फोर्टी फाइव दोनों सेम होता है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन बाई रूट टू, ठीक। फिर ये वन बाई टू, फिर कॉस नाइन्टी वैल्यू जीरो। तो देखिए हमने क्या किया, कुछ नहीं किया, जो साइन की वैल्यू इधर से मतलब लेफ्ट टू राइट लिखी हुई थी उसको हमने इधर से उठा के बस ऐसे स्टार्ट कर दिया, one then root three by two, then one by root two, then one by two, then zero, ठीक है, एकदम सिंपल सा है। फिर अब हमने पढ़ के रखा हुआ है, क्या पढ़ के रखा है, टेन की वैल्यू क्या होती है, tan theta is equal to sine theta upon cos theta होता है ना। तो हम क्या कर लेंगे, साइन की वैल्यू ऊपर रखिए, कॉस की वैल्यू नीचे रखिए, सिंपल आपको तुरंत निकल के आ जाएगा। Means sine, sine upon cos means zero upon one, तो वैल्यू क्या आएगी, जीरो आएगी, ठीक। फिर ये वन अपॉन टू और रूट थ्री अपॉन टू दोनों कट के वैल्यू क्या आ जाएगी, वन बाई रूट थ्री, ये वन बाई रूट थ्री हो गई वैल्यू। उसके बाद में one by root two, one by root two means value one, root three by two, one by two, two two cancel means value root three, one by zero means value infinite, ठीक है, वैल्यू इनफाइनाइट हो गई। तो ये हमें टेन की वैल्यूज़ मिल गई। अब हमें अगर तीन वैल्यूज़ मिल गई तो तीन में तो हमें कुछ भी नहीं करना है, बस केवल रिवर्स कर देना है। साइन का, साइन जो है उसका रिवर्स क्या हो जाएगा, कॉसेक हो जाएगा, कॉस का सेक हो जाएगा और टेन का कॉट हो जाएगा। बस हमें रिवर्स करना, कुछ भी नहीं करना। साइन का रिवर्स कीजिए, जीरो का रिवर्स इनफाइनाइट, यहाँ पे वैल्यू इनफाइनाइट हो गई। Then one by two का रिवर्स यानी टू हो गया, वन बाई रूट टू का मीन्स रूट टू हो गया।
और ये रूट थ्री बाई टू का टू बाई रूट थ्री हो गया, फिर वन का तो वन ही हो जाएगा। ठीक, एकदम सिंपल से निकल आया। अब कॉस का रिवर्स कीजिए तो सेक की वैल्यू आएगी वन का reverse one, root three by two का two by root three, then one by root two का रूट टू, उसके बाद में वन बाई टू का टू, ज़ीरो का इनफाइनाइट। ठीक, ये वैल्यू भी कॉस सेक की हमारी पता चल गई। उसके बाद अब हमें क्या देखना है, कॉट। कॉट की वैल्यू क्या करेंगे हम, देखिए ध्यान से, जो टेन है उसका रिवर्स करना है, मीन्स जीरो का reverse infinite, one by root three का रूट थ्री, वन का वन ही हो गया, then one root three का वन बाई रूट थ्री, और उसके बाद में इनफाइनाइट का ज़ीरो। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से देखिए Trigonometric table कितनी आसानी से हमने तुरंत फॉर्म कर ली। ठीक है, तो इसको आप लोग अच्छे से कीजिएगा और देखिए कितने बढ़िया तरीके से हमको Trigonometric table फॉर्म हो गई।